हेलो एवरीवन, मैं हूँ सिली, वेलकम करती हूँ Raahi Kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन कबाब, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और बनाना बहुत ही आसान है। और ये कबाब बहुत ही कम वक्त में बनते हैं, वो भी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ढेर सारे कबाब बनकर तैयार होते हैं। वैसे तो कबाब बहुत तरह से बनते हैं, लेकिन मैं जो इस तरीके से बनाना बताऊँगी बहुत ही आसान और बहुत ही कम वक्त में, तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें। और जिसे नहीं भी बनाना आता हो वो बहुत ही टेस्टी बनाकर तैयार करेंगे। तो आप मेरे साथ वीडियो में बने रहें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर देर किस बात की, चलें बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे 250 ग्राम Boneless Chicken ले ली हूँ और उसे अच्छी तरह वॉश कर ली हूँ। वॉश करने के बाद इसे रखें दूसरी तरफ और आगे का इंग्रेडिएंट्स लेते हैं। मैंने यहाँ पे 7-8 लहसुन की कली ली हूँ जिसके छिलके हटा दी हूँ और 1 इंच अदरक के टुकड़े ली हूँ जिसे छिलकर अच्छी तरह धुल ली हूँ और 2 तेज़ पत्ता ली हूँ। ये मेरा छोटा तेज़ पत्ता है इसीलिए मैं 2 ली हूँ, आप एक ही लें। और 2 लाल सूखी वाली मिर्ची ली हूँ, ये मेरी तीखी वाली है, आप नॉर्मल भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इसमें खड़ी लाल मिर्ची का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो आप लाल मिर्ची खड़ा ही इस्तेमाल करें। और जो घर में आपके गरम मसाला अवेलेबल हो वो ले लें। मैं यहाँ पे 4 लौंग, 2 छोटी इलायची, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा और मेरी बड़ी इलायची अभी ख़त्म है, आपके पास है तो आप ले लें। 2 मीडियम साइज़ के मैं प्याज ले ली हूँ। और अब मैं लूँगी चने की दाल। ये चने की दाल हाफ कप है और इसे अभी मैं धुली नहीं हूँ, पहले धुल लेती हूँ फिर बताती हूँ। देखिए यहाँ पे मैं अच्छी तरह चने की दाल को वॉश कर ली हूँ। ये हाफ कप चने की दाल है। अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी हो गए हैं। अब आगे का प्रोसेस करते हैं। तो झटपट बनाने के लिए मैं यहाँ पे कुकर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो कुकर लें और अच्छी तरह उसे धुल लें और इसमें चिकन के पीस को डाल दें और जो चने की दाल धुली थी उसे डाल दें इसी कुकर में। और ये लहसुन जो छिलकर रखी थी वो भी इसी में डाल दें, अदरक भी इसी में डाल दें, तेज़ पत्ता भी इसी में डाल दें और मिर्ची को भी कुकर में डाल दें और खड़े मसाला जो थे ये भी इसी कुकर में ही डाल दें। और मैं यहाँ पे 1 टेबल स्पून साबुत धनिया ली हूँ, इसमें इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आपको पाउडर इस्तेमाल करना है तो इस कुकर में स्किप करके धनिया और वो जो बनाएंगे इसके मसाले उसमें पाउडर मसाला धनिए का डालेंगे। तो यहाँ पे साबुत धनिया को स्किप कर देंगे और एक प्याज लेकर के उसको थोड़ा मोटे में ही स्लाइसेस काट लेंगे और इस प्याज को भी इसी कुकर में डाल देंगे। मैं आगे 2 प्याज दिखाई थी तो वो एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैं निकाली हूँ, उसे मैं बारीक चॉप कर लूँगी।
और ये एक प्याज को इसमें स्लाइसेस में काट करके डाल दी हूँ और थोड़ा नमक डाल दें। मैं यहाँ पे हाफ टेबल स्पून नमक डाल दी हूँ। और अब इसमें पानी डाल दें, ज़्यादा पानी ना डालें। मैं यहाँ पे ढाई सौ एम एल के करीब पानी इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मैं इसे फुल फ्लेम पे बॉईल करूँगी। तो आप अगर लो फ्लेम पे बॉईल कर रही हैं तो थोड़ा पानी और कम डालें। मैं इसे फुल फ्लेम पे बस तीन सीटी लगाऊंगी। देखिए चूल्हे का फ्लेम फुल है। फुल फ्लेम पे अब तीन सीटी आ गई है। मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसे अब ठंडा होने देंगे। कुकर का स्टीम रिलीज़ हो गया है, लेकिन ये अभी भी गर्म है, पूरी तरह ठंडा नहीं हुआ है। अब ये अच्छी तरह बॉईल हो गए हैं। आप देख सकते हैं दाल भी और ये चिकन भी बॉईल हो चुके हैं। अब इसे थोड़ा एक बाउल में मैं निकाल ली हूँ क्योंकि ये थोड़ा जल्दी ठंडा हो जाएंगे। उसके बाद मैं इसे ग्राइंड करूँगी। अब ये ठंडा हो चुका है। अब एक छोटा सा ग्राइंडर जार लें जो आपका फेवरेट है, उसमें थोड़ा थोड़ा करके बारीक ग्राइंड कर ले, क्योंकि ये जितना बारीक ग्राइंड रहेगा उतना ही अच्छा इसका कबाब बनेगा और बनाते वक्त टूटेगा नहीं। अगर ये थोड़ा दरदरा ग्राइंड रहेगा, बारीक नहीं ग्राइंड रहेगा, तो ये कबाब जब बनाऊंगी तो उस वक्त बिखर जाएगा और जब फ्राई करने के लिए ऑयल में डालेंगे तो पूरा ही टूट जाएगा। तो इसीलिए इसे बारीक ग्राइंड करें, इसमें पानी वगैरह बिल्कुल मत डालें। मैं इस तरीके से बनाना बता रही हूँ, जिसे खाना नहीं भी बनाना आता हो वो इजीली बना लेंगे और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। देखिए यहाँ पे मैं सारे चिकन को बारीक ग्राइंड कर ली हूँ और आगे का इंग्रेडिएंट्स जो इसमें डालूंगी वो धीरे धीरे मैं बताती चलूँगी। आप मेरे साथ वीडियो में बने रहे। मैं दो प्याज शुरू में ली थी, जो एक प्याज को स्लाइसेस में काट कर कुकर में डाली हूँ और एक प्याज को बारीक चॉप कर ली हूँ, इसमें डाल दी हूँ और दो हरी मिर्ची को बारीक चॉप करके मैं इसमें डाल दी हूँ। अब कुछ ड्राई मसाले लेते हैं, तो इसमें हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर ली हूँ और हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर ली हूँ और half table spoon garam masala powder ली हूँ। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें, क्योंकि मैं कुकर में भी ये नमक डाली थी और इसमें भी डाल रही हूँ, तो उसी हिसाब से नमक ले लें। लेकिन मैं यहाँ पे हाफ टेबल स्पून नमक डाल दी हूँ और एक कप कटी हुई धनिया पत्ती ली हूँ और हाफ नींबू का रस निचोड़ दें। मैं इसमें चाट मसाला का इस्तेमाल नहीं की हूँ, अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकती हैं। और एक अंडा लें, उसे तोड़ दें और इन सब चीज़ों को डाल करके अच्छी तरह मिक्स करें। ये जितनी अच्छी तरह मिक्स रहेगा उतना ही अच्छा कबाब का शेप बनेगा, क्योंकि ये एक तो बारीक मैं ग्राइंड की हूँ, और बारीक ग्राइंड जब रहता है तो कबाब का शेप भी अच्छा आता है, तो इसीलिए आप भी ध्यान से बारीक ही ग्राइंड करें।
और इसे अच्छी तरह मिक्स भी करें, क्योंकि मैं इसमें प्याज और जो भी कुछ डाली हूँ वो सारे अच्छी तरह मिक्स हो जाएं, तभी एक साथ सारे कबाब से टेस्ट आएगा। अब ये अच्छी तरह मिक्स हो गए हैं। अब कबाब बनाएं। तो कबाब बनाने से पहले दोनों हाथों में अच्छी तरह कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले लें और दोनों हाथों में अच्छी तरह ग्रीस कर लें ऑयल और उसके बाद गोल शेप देते हुए इस तरीके से कबाब बना लें। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दें और लाइक करें। आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलती है। अगर कबाब बनाते बनाते बीच में फिर से चिपकने लगे हथेली में तो फिर से ऑयल लगा लें हथेली में और इसी तरीके से सारे कबाब को बनाकर तैयार कर लें। मैं यहाँ पे थोड़ा कबाब बना ली हूँ और थोड़ा थोड़ी देर के बाद बनाऊँगी, क्योंकि ये गर्म ही खाने में अच्छे लगते हैं। तो चलें इसे फ्राई करके दिखाते हैं। तो चूल्हे का फ्लेम ऑन करें और कढ़ाई डाल दें। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए उसमें ऑयल डाल दें। मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकती हैं। इस ऑयल को मीडियम फ्लेम पे ही गर्म करें और जैसे ही हल्का ऑयल गर्म हो जाए बस कबाब को रखना शुरू कर दें। मैंने यहाँ पे सारे कबाब को डाल दी हूँ, लेकिन आप हरगिज़ ऐसी गलती ना करें। ये इसमें ऑयल थोड़ा कम था और मैं सारे कबाब को बातों के दौरान में डाल दी हूँ। ये पलटते समय थोड़ा मुश्किल होगी, इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके ही फ्राई करें। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखें, क्योंकि जब धीरे धीरे फ्राई होंगे तभी अंदर तक फ्राई होंगे, तो इसमें कलर बहुत जल्दी आ जाते हैं ब्राउन होने का, इसलिए आप इसे लो फ्लेम पे ही फ्राई करें। और जब एक तरफ का गोल्डन ब्राउन हो जाए फिर पलट करके इसे दूसरी तरफ का गोल्डन ब्राउन कर लें। देखिए, एक तो छोटी कढ़ाई थी और मैं ढेर सारे कबाब इसमें डाल दी हूँ, तो इसीलिए मुझे पलटने में थोड़ा मुश्किलें आ रही हैं। तो ये बात का ध्यान रखते हुए आप थोड़ा ही कबाब डाल करके तभी फ्राई करें, तीन चार पीस कर करके फ्राई करें। मुझे थोड़ा मुश्किलें हो रही है कि कहीं टूट ना जाए। अगर मेरी तरह ऐसी गलती कर भी लेती हैं तो इसे थोड़ा धीरे धीरे पलटें। और देखें इसमें झाग आ रहे हैं, क्योंकि इसमें अंडे डाले थे इसीलिए इसमें झाग आ रहे हैं। अब कबाब यहाँ पे रेडी हो गया, मैं ऑयल से निकाल दी हूँ। देखें इस तरीके का कलर आया, मैं सर्व करके भी दिखा रही हूँ। हर किसी को बहुत ही पसंद आएगा। इस तरीके से एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करके देखें, बहुत ही मज़े का लगता है खाने में। इसे चावल के साथ भी ले सकते हैं, आप भी बनाएं, सबको खिलाएं। अपना ख्याल रखें, बाय बाय।